झारखंड राज्य स्थापना दिवस के मौके पर मोराबादी में आयोजित मुख्य समारोह से एक तस्वीर निकल करके सामने आई है। इस तस्वीर की चर्चा राजनीतिक गलियारों में धीमे लहजे में ही सही, लेकिन तेजी से हो रही है। यह तस्वीर आज कई प्रमुख अखबारों में छपी भी है। इस तस्वीर के क्या मायने हैं और इस तस्वीर पे मैं आपसे क्यों बात करने आया हूं, वो भी बताऊंगा। दरअसल इस तस्वीर के बाद लोग यह बोल रहे हैं, जो फ्रेमिंग किया गया है, जो इस तस्वीर में लोग दिख रहे हैं, लोग यही बोल रहे हैं, खास करके जो राजनीतिक से संबंध रखते हैं, जो राजनीति में सक्रिय हैं, वो ये बोल रहे हैं कि इस तस्वीर में एक एक्स सीएम है, एक सीएम है और तीसरा नेक्स्ट सीएम है। सबसे पहले आपको तस्वीर दिखाते हैं और तस्वीर देखने के बाद जो है आपको बताते हैं कि दरअसल इसकी चर्चा आज के दिन में क्यों ज़रूरी है। तो सबसे पहले आप यह तस्वीर देखिए। तस्वीर में आपको गुरुजी दिख रहे होंगे, तस्वीर में आपको हेमंत सोरेन दिख रहे होंगे और तस्वीर में आपको kalpana soren दिख रही हैं। तो ये जो तीनों की जो तस्वीर है, जो कि एक फ्रेमिंग जो किया गया है, इसमें लोग यही बोल रहे हैं कि इसमें सीएम हैं, एक्स सीएम shibu soren हैं और नेक्स्ट सीएम kalpana soren हैं। ये जो नेक्स्ट सीएम की जो बात हो रही है काफ़ी धीमे लहजे में, वो क्यों हो रही है? आपको मालूम है कि राज्य में राजनीतिक हालात किस तरीके से चल रही है। लगातार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के ऊपर संकट गहराता जा रहा है। इस वक्त जब मैं यह वीडियो शूट कर रहा हूं, इसके ठीक एक दिन के बाद यानी कि कल मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी दफ्तर जाना है और ईडी के सवालों का सामना करना है। आपको मालूम है कि तकरीबन एक हज़ार करोड़ रुपए का जो अवैध खनन हुआ है साहेबगंज के इलाके में, पूरे संथाल के इलाके में, इससे संबंधित ईडी के पास ठोस दस्तावेज हैं, जिसके आधार पर ईडी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से सवाल जवाब करना चाहती है। इस पूरे मामले में मुख्यमंत्री की क्या सहभागिता है, उनकी संलिप्तता क्या है, है भी या नहीं है, ये सारे सवालों का जवाब मुख्यमंत्री को करना है। यह पहला मौका होगा कि एक सीटिंग सीएम जो है ईडी के सवालों का ईडी दफ्तर में जाकर के सामना करेंगे। तो ये जो परिस्थितियां बन रही है, जिस तरीके से अब तक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधायकी से जुड़ा हुआ जो मसला है खनन पट्टा वाला मामला को लेकर के, वो अब तक राजभवन में लंबित है। हालांकि मुख्यमंत्री लगातार इसको लेकर के हाईकोर्ट में भी रीट याचिका उन्होंने दाखिल किया है, लेकिन बावजूद इसके कई सारी चीज़ें जो है अब भी बनी हुई है और मुख्यमंत्री के ऊपर अब भी संकट बरकरार है।
इन्हीं सब परिस्थितियों को देखते हुए स्थापना दिवस समारोह के ठीक थोड़ी देर के बाद मुख्यमंत्री आवास में झारखंड मुक्ति मोर्चा विधायक दल की एक बैठक हुई। उसी बैठक में एक नाम सामने आया। हालांकि वो नाम kalpana soren का नहीं था, वो नाम जोबा मांझी का था, जो कि आज के डेट में हेमंत कैबिनेट में मंत्री हैं। जोबा मांझी का नाम पहले से भी आते रहा है, कई ऐसे नाम हैं जिस पे चर्चा चलती रही है, लेकिन विश्वस्त सूत्रों के आधार पे जो मैं खबरें आप तक लेकर के आया हूं उसके मुताबिक यही है कि एक जो फॉर्मेट है उसको दिखाने के लिए या फिर सोरेन फैमिली अपने पार्टी के भीतर यह संदेश देने के लिए कि मुख्यमंत्री का जो पद है वो उनके लिए बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता है, इसलिए सोरेन फैमिली से इतर यानी कि बाहर के आदमी को, यानी कि जो जोबा मांझी का नाम आ रहा है उनको जो है सबसे पहले नाम लिया जाएगा। और जोबा मांझी जो कि पहले से सारा तय स्क्रिप्ट के अनुसार जो है जोबा मांझी kalpana soren का नाम आगे बढ़ाएंगी और जो फैसला होगा वो kalpana soren के नाम पर होगा। इस तरीके की चर्चा पूरे झारखंड में हो रही है, खास करके राजनीतिक गलियारों में। और जो तस्वीर कल सामने निकल करके आई उसके बाद से यह चर्चा जो है और तेज हो गई है। दरअसल तीन नामों पे चर्चा बहुत ही तेज है। इस-, हम लोग जब शुरुआत में जो लिफाफा आया था, अ, राजभवन में, अ, राज्यपाल रमेश बैस के पास, उस दौरान भी The Followup ने जो है आपको बताया था कि जो प्लान भी है महागठबंधन का उसमें दो तीन नाम जो है प्रमुखता से चल रहा है। अगर सोरेन फैमिली के बाहर मुख्यमंत्री का पद जाता है तो उसमें जोबा मांझी का नाम सबसे पहले नंबर पे है, दूसरा नाम जो स्पीकर हैं रविंद्रनाथ महतो उनका नंबर है, और तीसरा नाम जो है चंपई सोरेन का है। लेकिन अगर सोरेन फैमिली में ही मुख्यमंत्री का पद बना रहा तो वो kalpana soren होंगी, जिसकी पटकथा जो है तैयार की जा रही है। तो ये एक बहुत ही बड़ी और महत्वपूर्ण बातें हैं। अभी इसको खबर के रूप में नहीं बताया जा सकता है, बोला जा सकता है, दावा किया जा सकता है, क्योंकि ये राजनीतिक गलियारों में अभी मात्र चर्चा का ही विषय है, लेकिन चर्चा ये हो रहा है, इसीलिए मुझे लगा कि आप तक जो है इस चर्चा को पहुंचाना बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि राज्य में जो राजनीतिक हालात हैं कुछ भी हो सकता है। शुक्रिया।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
Thefollowup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.